माशाल्लाह से जी हमारा lip balm जो है वो रेडी हो गया है। आप लिपस्टिक भी इसको कह सकते हैं, lip balm भी। और आप इसका कलर चेक कर सकते हैं कितना अच्छा बना है। तो आपने जी वीडियो पूरी देखनी है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करनी है। इंशाल्लाह आप भी बहुत कम दो चीज़ों से सिर्फ घर में अपना ये जो lip tint है या आप lip balm जो है वो घर में ही बना लेंगे माशाल्लाह से। ये आप इसका कलर मैं आपको अपने हैंड पे लगा के चेक करवा रही हूँ, ये देखें माशाल्लाह से। और हमारे होंठ इससे बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, Abeera Ahmed food secret में आप सबका welcome है। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। तो जी आज मैं आपके लिए home made lip balm की रेसिपी लेके आई हूँ। तो माशाल्लाह से हमने एक चुकंदर लिया था, उसको पीसेस में कट कर लिया और उसको अपने ब्लेंडर जो जग होता है उसमें या आप दूसरे में ब्लेंडर में भी कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड किया ताकि वो अच्छा सा उसका पेस्ट बन जाए। तो उसको अब हमने किसी भी कपड़े में आप या छलनी की मदद से छान लें, अच्छे से सारा पानी निचोड़ लेना है और फिर हमने इसको पकने के लिए रख देना है। और इतना हमने कुक करना है कि ये हमारे पास बिल्कुल लास्ट में वन टेबल स्पून के बराबर बच जाए। तो माशाल्लाह से ये देख सकते हैं आप कलर इसका कितना अच्छा आया है और वन टेबल स्पून के करीब रह गया है। तो हम अपना जो चूल्हा है वो ऑफ़ कर देंगे। और दूसरी साइड पे हमने क्या करना है कि एक हमने किसी भी आपने बर्तन में पानी गर्म उसको बॉयल कर लेना है और उसके अंदर एक आपने रख लेनी है जी कोली जिसको कहते हैं। और ये कोई भी बर्तन जो आपने शीशे का या प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप कोशिश करें कि या वो पीतल का हो या फिर वो सिल्वर का हो या स्टील का हो। तो मैंने स्टील का एक ले लिया बर्तन, उसमें अपनी हमने वन टेबल स्पून के बराबर भर के वैसलीन जो होती है जी हर घर में अवेलेबल होती है वो हमने इसमें ऐड कर दी है। तो इसको अब हमने माशाल्लाह से अच्छे से मेल्ट कर लिया है। तो अब ये हो गई है हमारी मेल्ट अच्छे से। तो अब हमने जो अपना चुकंदर था पीस के उसका हमने कुक कर लिया था वो हमने डाल दिया है इसमें। उसका मिक्सर जो लास्ट में एक टेबल स्पून के करीब बच गया था जूस हमने कुक किया था। और इसमें अब हम ऐड करेंगे जी वन विटामिन ई का कैप्सूल आपको इजीली अवेलेबल हो सक हाँ मिल जाता है जी मेडिकल स्टोर से। तो ये हमने इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से निचोड़ के सारा निकाल लें। तो माशाल्लाह से जी अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब आपको नज़र आ रहा होगा कि ये जो है दोबारा से जमना स्टार्ट हो गई है। तो अब हम दोबारा इसको बर्तन में हम किसी भी शेप में अब हमने जिसमें हम इसको लाना चाहते हैं दोबारा से इसको अब थोड़ा सा हम गर्म करेंगे। तो माशाल्लाह से आप चेक कर सकते हैं जी इसका कलर जो है कितना अच्छा है और घर में ही माशाल्लाह से कम खर्च में बन के रेडी हो गई है। तो आप भी घर में बनाएं और माशाल्लाह से हमारे जो होंठ हैं आप गारंटी एक हफ़्ता इस्तेमाल करें तो आपके होंठ जो है बिल्कुल गुलाबी होना स्टार्ट हो जाएंगे माशाल्लाह से। तो उम्मीद है जी आपको मेरी ये वाली ट्रिक भी अच्छी लग रही होगी। तो अगर अच्छी लग रही है तो जी लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो माशाल्लाह से अब दोबारा से हमने उसको गर्म पानी में रखा ताकि वो थोड़ा सा फिर दोबारा से मेल्ट हो जाए और हमने अब इसको जिस शेप में देना है उसमें अब हम उस बर्तन में उंडेल देंगे। तो ये मैंने एक lip balm का खाली बर्तन था हमारे पास, उसमें मैं ऐड कर दिया है और एक लिपस्टिक थी खाली ख़त्म हुई, उसको मैंने अच्छे से वॉश करके रख लिया था और उसमें ऐड कर दिया है। और दोनों को फिर अब हम सेट होने के लिए रख देंगे एक से आधा घंटे के लिए। मौसम आपको पता है अब ठंडा है तो जी आराम से बिना फ्रिज के बाहर ही सेट हो जाएगा। तो अगर आप गर्मियों में बनाएं तो वैसे ज़रूरत तो इसकी सर्दियों में ही होती है, तो जी फ्रिज में भी आप रख सकती हैं अगर आपको ज़्यादा जल्दी है। तो ये देखिए माशाल्लाह से बिल्कुल अच्छी सी रेडी हो गई है। तो उम्मीद है जी आपको ये अच्छी लगी होगी।